जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, इस धुन की गूंज पूरे उत्तर प्रदेश में उस वक्त गूंजी जब यूपी विधानसभा चुनाव शुरू होने वाला था। और जब से यूपी में ram mandir बन रहा है तब से अब राम भक्तों की खुशी देख ही रहे होंगे। अब ram mandir को लेकर कर्नाटक से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। खबर यह है कि अब कर्नाटक में भी ram mandir बनने जा रहा है। कयास लगाए जा रहे हैं कि कर्नाटक में कुछ ही महीनों में विधानसभा चुनाव होने वाला है और ये सरकार राम भक्तों को खुश करने के लिए कर रही है। दरअसल कर्नाटक के विधानसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने अपना आखिरी बजट पेश किया है। इस बजट में किसानों को कर्ज, महिलाओं के लिए श्रम शक्ति योजना और भूश्री योजना का ऐलान किया गया है। इसके अलावा बोम्मई ने चुनावी दांव खेलते हुए कहा है कि जैसे अयोध्या में ram mandir बनकर तैयार हो रहा है, वैसे ही ram mandir कर्नाटक में भी बनाया जाएगा। इसे चुनावों से जोड़कर देखा जा रहा है क्योंकि बीजेपी के नेता कई मौकों पर टीपू बनाम हिंदुत्व का राग अलाप चुके हैं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने वित्त मंत्री होने के नाते राज्य सरकार का बजट पेश करते हुए चुनावी साल में किसानों को लुभाने वाले कई ऐलान किए। उन्होंने किसानों को दिए जाने वाले ब्याज मुक्त अल्पकालिक लोन की सीमा तीन लाख रुपए से बढ़ाकर पांच लाख रुपए करने की घोषणा की है। हालांकि यह बढ़ोतरी अगले वित्त वर्ष से लागू होगी। बसवराज बोम्मई ने आगे कहा है, जिस तरह अयोध्या में ram mandir बन रहा है वैसे ही ram mandir कर्नाटक के रामनगर में बनाया जाएगा। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ मंदिर के लिए चिन्हित की जाने वाली जमीन का निरीक्षण करने के लिए जल्द ही कर्नाटक का दौरा करेंगे। कर्नाटक के गृह मंत्री का ram mandir बनवाने के इस फैसले पर राजनीति होना अब तय है। विपक्ष इस मामले पर सवाल खड़े कर सकता है, लेकिन आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।